Hello everyone, online education track में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आज का इतिहास यानी कि 28 अप्रैल को इतिहास में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं आज उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। 28 अप्रैल 1740 इस दिन मराठा शासक पेशवा बाजीराव प्रथम का निधन हुआ था। तो याद रखिएगा, पेशवा बाजीराव प्रथम का निधन कब हुआ था? ये हुआ था 28 अप्रैल 1740 में। नेक्स्ट है 28 अप्रैल 1910 इस दिन इंग्लैंड में क्लोड ग्राहम वाइट नाम के पायलट ने पहली बार रात में विमान उड़ाया था 28 अप्रैल 1910 को। याद रखिएगा। 28 अप्रैल 1932 इस दिन इंसानों के लिए पीत ज्वर का टीका विकसित करने की घोषणा की थी। तो याद रखिएगा 28 अप्रैल 1932 को पहली बार पीत ज्वर का टीका विकसित करने की घोषणा की थी। नेक्स्ट है 28 अप्रैल 1935 इस दिन रूस की राजधानी मास्को में अंडरग्राउंड ट्रेन मेट्रो की शुरुआत हुई थी। याद रखिएगा। 28 अप्रैल 1964 इस दिन जापान आईसीओ में शामिल हुआ था। याद रखिएगा, जापान आईओसी में कब शामिल हुआ था? ये हुआ था 28 अप्रैल 1964 में। नेक्स्ट है 28 अप्रैल 1986 इस दिन यूक्रेन के चेरनोबिल में हुए परमाणु दुर्घटना के दो दिन बाद सोवियत संघ ने हादसे की बात मानी थी। कब? 28 अप्रैल सन 1986 में। याद रखिएगा। 28 अप्रैल 1993 इस दिन जाम्बिया के एक विमान के गेबोन के लिबरविले में दुर्घटनाग्रस्त होने से 30 फुटबॉल खिलाड़ियों की मौत हुई थी। याद रखिएगा, 30 फुटबॉल खिलाड़ियों की मौत कब हुई थी? ये हुई थी 28 अप्रैल 1993 को। नेक्स्ट है 28 अप्रैल 2001 इस दिन अमेरिकी बिजनेसमैन डेनिस एंथोनी पहले स्पेस टूरिस्ट बन इतिहास रच दिया था। तो कौन पहले स्पेस टूरिस्ट बने थे? ये बने थे अमेरिकी बिजनेसमैन डेनिस एंथोनी। और कब बने थे? 28 अप्रैल 2001 में। याद रखिएगा। 28 अप्रैल 2003 इस दिन एप्पल ने आईट्यून्स स्टोर की शुरुआत की थी, जिससे उपभोक्ता इंटरनेट से संगीत सीधे अपने फ़ोन पर डाउनलोड कर सकते थे। तो याद रखिएगा 28 अप्रैल 2003 को। नेक्स्ट है 28 अप्रैल 2008 इस दिन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने P S L V C nine के प्रक्षेपण के साथ एक नया इतिहास रचा था। याद रखिएगा 28 अप्रैल 2008 को एक नया इतिहास रखा था P S L V C nine के प्रक्षेपण के साथ। अब हम देखेंगे कि 28 अप्रैल को हर साल कौन सा महत्वपूर्ण दिवस मनाया जाता है। तो देखिए, 28 अप्रैल को हर साल विश्व भर में कार्यस्थल पर सुरक्षा एवं स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। याद रखिएगा, world day for safety and health at work 28 April को हर साल। आज की वीडियो यहीं ख़त्म होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.